Maharashtra में महाविकास आघाड़ी गठबंधन में रहना क्या Congress के लिए मजबूरी बन गया है? यह सवाल इसलिए भी खड़ा हो रहा है क्योंकि Congress की कई परंपरागत सीटों पर शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट ने अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है और दूसरी बात ये कि Congress के कई नेता ये बयान भी दे रहे हैं कि Congress की मजबूरी इस गठबंधन में रहना अब बन गया है। दरअसल शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट ने आज सत्रह उम्मीदवारों की अपनी जो लिस्ट जारी की है उसमें से नॉर्थ पश्चिम मुंबई की सीट और सांगली की सीट जो कि Congress की परंपरागत सीट है उस पर भी अपने उम्मीदवार उतार दिए हैं और जिसको लेकर Congress में इस वक्त जबरदस्त विरोध देखने को मिल रहा है। Congress के कई नेता शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट के इस कदम का विरोध कर रहे हैं, इस पर रिथिंक करने की बात कह रहे हैं, लेकिन संजय निरुपम ने साफ तौर पर यह कह दिया है, ये आरोप लगा दिया है कि शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट Maharashtra में Congress को दबाना चाहता है, Congress को खत्म करना चाहता है और यही वजह है कि उन्होंने नॉर्थ पश्चिम की सीट जिस पर संजय निरुपम खुद दावा कर रहे थे उस पर भी अमोल कीर्तिकर को उम्मीदवार बनाकर खड़ा कर दिया है। इसके अलावा सांगली की सीट की बात करें तो सांगली भी Congress की बेहद ही परंपरागत सीट रही है, वहां पर भी शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट ने चंद्रहार पाटिल को अपना उम्मीदवार घोषित कर दिया है, आधिकारिक तौर पर यह घोषणा की है सूची जारी करके। ऐसे में Congress के कई नेताओं के विरोध के सुर अब सामने आ रहे हैं। सीधा संजय निरुपम ने अपनी पार्टी से कहा है कि वो महाविकास आघाड़ी में की अलायंस को तोड़ दें, अब बाहर आ जाएं उस अलायंस से और फिर चुनाव लड़ें। तो ऐसे में अब ये सवाल इसीलिए उठ रहा है कि क्या Congress की मजबूरी बन गया है महाविकास आघाड़ी गठबंधन में रहना। दूसरी बड़ी वजह यह है कि शिवसेना 22 सीटों पर लगातार लड़ने की मांग करती आ रही थी और आज खुद संजय राउत ने बयान दिया कि 22 सीटें वो लड़ रहे हैं, 17 का घोषणा कर दी गई है, 5 सीटें आने वाले दिनों में उसकी भी घोषणा कर दी जाएगी। यानी मुंबई की एक और सीट जो उत्तर मुंबई की जो सीट है उस पर भी अब शिवसेना उद्धव गुट अपना दावा ठोक रहा है। दरअसल ये, ये एक बड़ी वजह, Congress की मजबूरी की एक बड़ी वजह यह भी है कि मुंबई में शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट और Congress के बीच तीन तीन सीटों पर लड़ने की बातचीत बैठकों में हुई थी, लेकिन आज चार सीटों पर खुद उद्धव ठाकरे गुट ने अपने उम्मीदवार उतार दिए। अब वो पांचवी सीट जो उत्तर मुंबई की सीट है उस पर भी दावा ठोक रहे हैं। यानी मुंबई की अगर बात करें तो Congress को सिर्फ एक सीट नॉर्थ मध्य मुंबई की जो सीट है वही सीट मुंबई में मिल रही है। और इतना ही नहीं, सांगली की सीट जो Congress की थी उसे भी जो है शिवसेना उद्धव गुट ने अपनी तरफ कर लिया है, उस पर भी उन्होंने कब्जा कर लिया है। ऐसे में विरोध के सुर तो Congress में जरूर उठ रहे हैं, लेकिन जिस तरह से शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट ने ये लिस्ट जारी की है वो कहीं ना कहीं बताता है कि Congress की कहीं ना कहीं ये जो मजबूरी है वो गठबंधन में रहने की वो बनी हुई है। Congress को ये लगता है कि अगर वो गठबंधन में जाएंगे तभी जो है उनके उम्मीदवार जीत सकते हैं, लेकिन फिलहाल जो आमना सामना है वो अब इस सूची के बाद uddhav thackeray गुट और Congress में शुरू हो गया है। Congress के चाहे विजय वडेट्टीवार हों, बाला साहेब थोराट हों, वर्षा गायकवाड़ हों, संजय निरुपम हों, सब इसका विरोध कर रहे हैं। जिस तरह से शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट ने उत्तर पश्चिम की सीट और Sangli seat पर अपने उम्मीदवार घोषित किए हैं। यहां तक Congress के नेताओं का कहना है कि जो सीटें विवादित थीं उस पर uddhav thackeray को अपने उम्मीदवार नहीं उतारने चाहिए थे और अगर ये सीटें विवादित रहती हैं तो फिर Congress भी इन सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार सकती है। ये जानकारी निकल के सामने आ रही है। लेकिन क्या Congress ऐसा कर पाएगी? क्योंकि जिस तरह से तीन से चार महीनों तक महाविकास आघाड़ी की बैठकें चली है सीट शेयरिंग को लेकर, Congress के कुछ नेताओं का यहां तक आरोप है कि उन बैठकों में जिनको जिम्मेदारी दी गई थी, जिन नेताओं को अपना पक्ष रखने की जिम्मेदारी दी गई थी, वो Congress के नेता अपना पक्ष उस बैठक में सही तरीके से नहीं रख पाए और यही वजह है कि शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट जो है वो अब Congress को दबाने की कोशिश कर रहा है। और इस ऐलान के बाद भी क्या Congress इस अलायंस में बनी रहेगी? अगर बनी रहेगी तो जाहिर तौर पर यह साफ है कि उसकी एक मजबूरी है। दूसरी तरफ Congress के शीर्ष नेतृत्व पर ही उनके नेताओं ने सवाल खड़े करने शुरू कर दिए। संजय निरुपम ने कहा कि अगर शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट Congress की परंपरागत सीटों पर उम्मीदवार खड़े करता है तो शीर्ष नेतृत्व का फेलियर है और इसको उन्हें देखना चाहिए, नहीं तो शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट Maharashtra में Congress को खत्म कर देगा। इतना ही नहीं, संजय निरुपम ने साफ तौर पर यह भी कह दिया कि अब Congress को अलायंस से बाहर आकर, अलायंस को तोड़कर बाहर आकर अब चुनाव लड़ना चाहिए, क्योंकि शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट अब अपनी मनमानी कर रहा है, कहीं ना कहीं अपने आप को बड़ा भाई साबित करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन ये तो बयानबाजियां हैं, क्या हकीकत में ऐसा होगा? ये शायद नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि जिस तरह से जब बैठकों का दौर चल रहा था उस दौरान भी Congress के तमाम नेता उस बैठकों में शामिल होते थे। वहां पर जो है साफ तौर पर जब उनसे सवाल किया जाता था तो वो कहते थे कि वो अलायंस में बने रहना चाहते हैं, अलायंस को साथ लेके चलना चाहते हैं और उसके लिए उन्हें अगर कहीं ना कहीं जो है मजबूरी में उन्हें अगर कोई शेयरिंग, सीट शेयरिंग किसी और से करनी पड़ेगी या कम सीटों पर उन्हें लड़ना पड़ेगा तो भी वो तैयार हैं। लेकिन मौजूदा समय में महाविकास आघाड़ी का सीट शेयरिंग फॉर्मूला यही है कि 22 सीटों पर, सबसे ज्यादा 22 सीटों पर शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट लड़ रहा है, 16 सीटों पर Congress के लड़ने के चांस है, जिसमें से 12 के उम्मीदवार Congress घोषित कर चुकी है। इसके अलावा 10 सीटों पर जो एनसीपी शरद पवार गुट है वो आज या कल में अपने उम्मीदवार घोषित कर देगा। लेकिन यहां पर जिस तरह से पहली लिस्ट शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट ने जारी की है, उससे महाविकास आघाड़ी में भूचाल आ गया है और सबसे बड़ा भूचाल Congress में आया है, क्योंकि शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट ने उनकी ही सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार दिए हैं। अब देखना ये अहम है कि Congress क्या कोई सख्त रुख इस मामले में अख्तियार करती है उद्धव ठाकरे गुट पर दबाव बनाने के लिए, या फिर जिन सीटों पर विवाद है उन सीटों पर Congress भी अपना जो है उम्मीदवार खड़ा करती है ताकि जो लड़ाई हो वो त्रिशंकु हो सके। तो ऐसे में अब देखना काफी अहम है, लेकिन Congress के ऊपर ये सवाल जरूर बना हुआ है क्योंकि इतना ज्यादा अगर Congress की परंपरागत सीट ही शिवसेना जो है ले लेती है, वहां पर अपने उम्मीदवार खड़े कर देती है, तो जाहिर तौर पर यह सवाल खड़े होना लाजमी भी है कि क्या महाविकास आघाड़ी गठबंधन में बने रहना Congress की अब मजबूरी बन गया है।